नमस्ते and welcome to you all India affairs. मैं हूं विकास। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। आज के इस वीडियो में आपको बहुत ही अलग चीज जानने को मिलेगा। दोस्तों अभी पूरी सोशल मीडिया chandrayaan3 के वीडियो से भरी पड़ी है, लेकिन इन भीड़ से अलग हटकर आपको कुछ खास बताने जा रहे हैं हम आपको chandrayaan3 के बारे में। दोस्तों आने वाला 14 दिन chandrayaan3 के लिए खास क्यों है, ये chandrayaan3 के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, chandrayaan3 में ऐसा क्या लगा है जो एलियन वर्ल्ड्स को ढूंढने में मदद करेगा, chandrayaan3 नासा का मदद कैसे कर रहा है, 14 दिन बाद Pragyan रोवर का क्या होगा। चलिए आपको ले चलते हैं मून के एक अलग दुनिया में। दोस्तों chandrayaan3 का लैंड करना इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट अब ये है कि chandrayaan3 का जो रोवर है वो वहां पर कैसे वर्क करता है। गाइस हम सीधा पॉइंट पे आते हैं कि 14 दिन इंपॉर्टेंट क्यों है। chandrayaan3 के लैंड करने के बाद से एक पूरा लूनर डे मिशन चलेगा और एक लूनर डे में 14 दिन होता है। 14 दिन के बाद लूनर नाइट शुरू होगा। तो नहीं समझाना? नहीं तो नहीं समझा। आइए आपको सरल भाषा में समझाते हैं। चांद पर 14 दिन का रात होता है और अगले 14 दिन तक दिन होता है, शायद आपको पता हो। chandrayaan3 को 23 अगस्त को ही इसलिए लैंड करवाया गया क्योंकि 23 अगस्त को चांद के साउथ पोल पर महीने का पहला सूरज निकला था और आने वाले 14 दिनों तक chandrayaan3 काम करेगा। 14 दिन के बाद यानी कि 5 सितंबर के बाद चांद पर रात हो जाएगी और रात में सूरज की रोशनी नहीं मिलेगी तो जो हमारा Pragyan रोवर है उसका सोलर पैनल चार्ज नहीं होगा। अगर वो चार्ज नहीं होगा, अगर हमारा बैटरी चार्ज नहीं होगा तो Pragyan रोवर कैसे वर्क करेगा? जाहिर सी बात है वो वर्क नहीं करेगा। इसलिए ये जो 14 दिन है ये बहुत ही खास है chandrayaan3 के लिए। इसी 14 दिन में इसरो को सारे इंपॉर्टेंट काम करने हैं। 14 दिन बाद वहाँ का जो टेम्परेचर है, जहाँ chandrayaan3 अभी लैंड किया है, वहाँ का तापमान माइनस सौ डिग्री के पार चले जाएगा और इतने ठंड में chandrayaan3 वर्क नहीं करेगा क्योंकि हमने उसे ऐसा तैयार नहीं किया है कि वो इतने ठंड में वर्क करे। दोस्तों chandrayaan3 में बहुत सारे उपकरण लगे हैं और इसका अपना अलग-अलग मकसद है। इन सारे पेलोड्स का क्या मतलब है, जादू कौन से प्लानिट से आया था, ये आगे पता चलेगा। आइए एक एक करके सारे पेलोड्स को समझते हैं। दोस्तों chandrayaan3 को तीन पार्ट में बांटा गया है। पहला है प्रोपल्सन मॉड्यूल, इसमें एक उपकरण है। अगला है विक्रम लैंडर, इसमें चार पेलोड्स हैं यानी कि उपकरण है। और तीसरा है Pragyan रोवर, इसमें दो पेलोड्स हैं। प्रोपल्सन मॉड्यूल में सेप टूल लगा हुआ है, इसका काम है अर्थ को एब्जॉर्ब करना। ये टूल पृथ्वी के उन चीजों का पता लगाएगा जो अर्थ पर जीवन को संभव बनाती है। ये सेप टूल ऐसे प्लानिट का पता लगाएगा जहां जीवन संभव है या जहां पर जादू है, आई मीन एलियंस। इस टूल का काम है कि अलग-अलग प्लानिट से आने वाले लाइट्स को स्टडी करे। दोस्तों यहाँ पर हम उन लाइट्स की बात नहीं कर रहे हैं जिन्हें आप देखते हैं, हम यहाँ पर रे की बात कर रहे हैं, जैसे कि गामा रे होता है। तो यहाँ पर हम रेस की बात कर रहे हैं, जैसे कि सूर्य से कैसा रे निकलता है, चांद से कौन सा रे निकल रहा है, पृथ्वी से कौन सा रे निकल रहा है। हमारी पृथ्वी से जो रे निकल रहा है वो मून पर जा रहा है या और भी प्लानिट्स पर जा रहा है। ये टूल पता लगाएगा कि पृथ्वी की जैसी रे किस किस प्लानिट से आ रही है। अगर पृथ्वी जैसी रेस किसी प्लानिट से आ रही है तो इसका मतलब है कि वहाँ भी जीवन संभव है, क्योंकि हमारे अर्थ के रे में जीवन संभव है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हमें ये पता चल जाएगा कि जादू किस प्लानिट से आया था, लेकिन अर्थ जैसी संभावनाएं वाली प्लानिट्स को ढूंढने में मदद करेगा ये सेप टूल। अब आइए विक्रम लैंडर में लगे पेलोड्स पर। इसका पहला टूल है इल्जा, I L S A. आपने अर्थ क्यूब के बारे में सुना होगा।
उसी तरह मून पर मून क्यूक आते हैं और चंद्रयान 3 का ये टूल चांद के बनावटी यानी कि उसके कोर को एनालिसिस करेगा। अगर चांद पर कहीं पर भूकंप आता है तो कैसे आता है, कितना रिएक्टर में आता है, इन सारी चीज़ों को वो एनालिसिस करेगा। अगला है रामबा टूल। दोस्तों आपको पता होगा, आपने बचपन में पढ़ा होगा कि सूर्य की लाइट्स डायरेक्ट अर्थ पर नहीं आती है, वो बहुत सारे लेयर से होकर गुजरती है, जैसे कि ओजोन लेयर। सूर्य की पराबैंगनी किरणें यानी कि लाइट्स पृथ्वी पर आती है तो वो छनकर आती है, लेकिन मून पर ऐसा कोई लेयर नहीं है। सूर्य की हानिकारक किरणें डायरेक्ट मून सरफेस पर जाती है, जिसके वजह से मून पर आइनोस्फेयर बन जाता है, जो पृथ्वी से बहुत ही अलग है और इसके बारे में ज़्यादा रिसर्च नहीं हो पाया है। ऐसे में रामबा इन्हीं रिसर्च को पूरा करने का काम करेगा। हमारा नेक्स्ट टूल है CHASTE, C H A S T E. Guys आपको पता ही है कि हमें अगर चांद पर इंसानों को बसाना है, उनके लिए एक सब स्टेशन तैयार करना है, तो हमें पहले वहाँ पर स्ट्रक्चर तैयार करना होगा कि बिल्डिंग कैसे बनाएंगे वहाँ पर। उस बिल्डिंग या इंसानी बस्ती के लिए हमें वहाँ पर एटमॉस्फेयर भी क्रिएट करना होगा, क्योंकि गाइस चांद पर एटमॉस्फेयर तो है ही नहीं। और गाइस चांद की सबसे बुरी चीज़ ये है कि दिन के टाइम में वहाँ का जो टेम्परेचर है वो बहुत ही हाई होता है, लगभग 100 डिग्री सेल्सियस के पार, और रात के टाइम में चांद का जो टेम्परेचर होता है वो माइनस सौ डिग्री के पार होता है, मतलब पूरा बर्फीला। ऐसे में सबसे पहले टेम्परेचर को कंट्रोल करना होगा, तभी हम वहाँ पर इंसानी बस्ती को बसा पाएंगे। और ये जो टूल है ये चांद के हीट को स्टडी करेगा। कैसे करेगा, लेट्स नाउ. ये टूल चांद पर एक छोटा सा गड्ढा करेगा, उसके बाद वहाँ पर हीट जनरेट करेगा और चेक करेगा कि, कि हीट पड़ने पर मून के सरफेस में क्या चेंजेस आई। उन चेंजेस को कलेक्ट करेगा और हमारे साइंटिस्टों को भेजेगा। हमारा नेक्स्ट टूल है लरा, लेजर रिफ्लेक्टोमीटर एरे। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि चंद्रयान 3 नासा का मदद कैसे करेगा। उसका जवाब है ये लारा टूल। ये टूल नासा का है जिसे चंद्रयान 3 लेकर गया है। ये पेलोड अर्थ एंड मून के एक्यूरेट डिस्टेंस को मेजर करेगा। वैसे अपोलो मिशन के दौरान नासा ने ऐसा ही टूल्स चांद पर लगाया था, लेकिन 5 दशक बीतने के बाद अब हमारे टेक्नोलॉजी में जमीन आसमान का अंतर है, इसलिए ये टूल नए तरीके से तैयार किया गया है जिसे हमारा चंद्रयान 3 लेकर गया है। गाइस यहाँ पर आपको बताते चले कि जो नासा है वो चांद पर अपने एस्ट्रोनॉट्स को फिर से भेजने जा रहा है आर्टेमिस मिशन के जरिए। नासा का आर्टेमिस मिशन क्या है, इस पर मैं एक फुल वीडियो बना दूंगा अकॉर्डिंग टू योर कमेंट। आज से लगभग 50 साल पहले नासा ने ह्यूमन को चांद पर उतारा था और अब फिर से वो इंसान को चांद पर उतारने वाला है। ऐसे में सटीक एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशन की जरूरत होगी और इसमें इसरो नासा की मदद करेगा, क्योंकि हमारी एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशन कैसी है ये अब पूरी दुनिया जान चुकी है। नाउ हमारा अगला टूल है प्रज्ञान रोवर में। ये रोवर हमारे विक्रम लैंडर के आधा किलोमीटर की एरिया को एक्सप्लोर करेगा, मगर इसका काम भी बहुत ही खतरनाक है। आप कह सकते हो हमने अपने एलियन को चांद पर उतारा है। हमारा एलियन यानी कि हमारा रोवर ये जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा उसे पहले विक्रम लैंडर को देगा और फिर विक्रम लैंडर अर्थ पर बैठे हमारे इसरो साइंटिस्ट को भेजेगा। इसमें दो टूल हैं। पहला है एपेक्स, ये एक टाइप का रेडियो एक्टिव गन है, ये चांद के मिट्टी में मौजूद चीजों का पता लगाएगा। और दूसरा टूल है एल आई बी एस।
ये लाइट के मदद से चांद की सॉइल को स्टडी करेगा। ये दोनों टूल खासकर चांद के मिट्टी पर रिसर्च करेंगे, जैसे कि एल्युमिनियम, मैग्नीशियम, फी, इन सारे एलिमेंट्स की पता लगाएगा। I hope कि गाइस आपको आज की ये जानकारी पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर हाँ तो इसे अपने दोस्तों और फैमिली तक शेयर करना ना भूलें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।